पिछले सत्र में हमने देखा था कि दो बीजीय व्यंजकों का गुणन कैसे किया जाता है। दोस्तों, इस सत्र में हम बीजीय व्यंजकों के गुणन के कुछ और उदाहरण देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। मान लीजिए कि हमें इन दो व्यंजकों का गुणन करना है। यह एक पदी और द्विपद के गुणन का मामला है। हम जानते हैं कि हमें यहाँ वितरण गुण का प्रयोग करना पड़ेगा। तो यह तीन ए बी गुणा ए बी वर्ग और तीन ए बी गुणा ए घना डी के योग के बराबर होगा। अब ये दोनों पद एक पद और एक पद के गुणन हैं। इस प्रकार सरलीकृत करने के बाद हमें यह मिलेगा। यह हमारा अंतिम उत्तर है। जब बात बीजीय व्यंजकों के गुणन की आती है, तब बहुपद और बहुपद का गुणन सबसे दिलचस्प होता है। यहाँ एक उदाहरण है। हम एक चार पदों वाले बहुपद और एक दो पदों वाले बहुपद का गुणन कर रहे हैं। इस व्यंजक के हर पद का इस द्विपद के साथ गुणन होगा। चलिए पहले पद का उससे गुणन करते हैं। यह दो पी क्यू और तीन क्यू घटा पांच के गुणन के बराबर होगा। इस प्रकार हम सभी पदों का द्विपद से गुणन करते हैं। अगला चार क्यू घना तीन क्यू घटा पांच से गुणा होगा। इसके बाद हम ऋणात्मक पी घना और तीन क्यू घटा पांच और आखिर में चार और तीन क्यू घटा पांच का गुणन करते हैं। अब यहाँ एक एक पदी और एक द्विपद का गुणन है, तो हम इसे आगे वितरण गुण लगाकर ऐसे हल करेंगे। इस प्रकार इन एक पदों का गुणन करने के बाद हमें यह मिलेगा। इन पदों को देखिए, यहाँ कोई ऐसे पद नहीं है जिनके बीजीय गुणनखंड समान हो, तो हमारे पास कोई समान पद नहीं है और इसलिए इसे और सरल नहीं किया जा सकता। चलिए एक और सवाल देखते हैं। इस व्यंजक को सरल करें और x बराबर दो के लिए उसका मान निकालें। हम इसे दो भागों की तरह देख सकते हैं जिन्हें इस व्यंजक को बनाने के लिए जोड़ा गया है। तो चलिए इन्हें अलग-अलग हल करते हैं और फिर दोनों के परिणामों को जोड़ते हैं। चलिए पहले इस पहले भाग के बारे में विचार करते हैं। हम देख सकते हैं कि यह द्विपद और द्विपद के गुणन का मामला है। हम देख चुके हैं कि ऐसे व्यंजकों को हल कैसे किया जाता है। इस व्यंजक के हर पद का इस द्विपद से गुणन होगा, तो हमें यह मिलता है। अब हम वितरण गुण का प्रयोग करते हैं। इन पदों का गुणन करने के बाद हमें यह मिलेगा।
हम देख सकते हैं कि यहाँ हमारे पास दो समान पद हैं। तो चलिए इनका समूह बनाकर जोड़ते हैं। अब दूसरे भाग की ओर चलिए। यह एकपदी और द्विपद के गुणन का सरल मामला है। हम सिर्फ इस x का इस द्विपद के हर पद से गुणन करते हैं। इन पदों का गुणन करने के बाद हमें यह मिलता है। अब जब हमारे पास इन दो भागों का परिणाम है, हमें सिर्फ उन्हें जोड़ना है। यहाँ 8x और 5x समान पद हैं, तो उन्हें जोड़ दीजिए। अब हमें सिर्फ इन्हें इनकी घातों के घटते क्रम में रखना है, ठीक इस प्रकार। रुकिए, हमारा कार्य अभी समाप्त नहीं हुआ है। अब हमें x बराबर दो के लिए इस व्यंजक का मान निकालना है। इसके लिए हमें सिर्फ x को दो से इस प्रकार बदलना होगा। इसे सरल करने पर हमें यह अपने अंतिम उत्तर के रूप में मिलता है। इस सत्र में हमने बीजीय व्यंजकों के गुणन के उदाहरण देखे। अगले सत्र में हम इस विषय से जुड़ी कुछ गलतफहमियों को देखेंगे।